Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Restaurant style matar paneer की रेसिपी। दही, काजू और क्रीम का इस्तेमाल किए बगैर बेसिक इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके आज हम इस सब्ज़ी को घर पर बनाएंगे। Matar paneer ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। तो हमने यहाँ पर पैन में एक टेबलस्पून तेल गरम कर लिया है और इसमें हम 200 ग्राम पनीर ऐड कर देंगे। तो पनीर को हमने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है और इसे फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर पनीर को गोल्डन ब्राउन होने तक थोड़ा फ्राई कर लेंगे। वैसे matar paneer में ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन जब आप पनीर को फ्राई करके बनाएंगे तो सब्ज़ी और भी बढ़िया लगेगी। तो हमने मीडियम फ्लेम पर पनीर को डेढ़ से दो मिनट तक तेल में फ्राई करके निकाल लिया है और उसी पैन में हमने एक टेबलस्पून तेल और ऐड कर दिया। तेल गरम हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमने इस तरह से थोड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है और एक इंच के अदरक के टुकड़े को छील कर हमने काट लिया है। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे 10 से 12 लहसुन की कलियां और प्याज को थोड़ा सॉफ्ट होने तक हम तेल में फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक फ्राई करने के बाद आप देखेंगे कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। तो इस स्टेज पर हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। तो टमाटर हमने यहाँ पर दो बड़ी साइज़ के लिए और इन्हें रफली चॉप किया है। तो पहले हम तेल में दो से तीन मिनट तक टमाटर को ऐसे ही फ्राई करेंगे। तो हमने टमाटर को तेल में पहले फ्राई कर लिया और अब हम इसमें आधा कप पानी ऐड करके मिला लेंगे और इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर पूरी तरह सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसे पाँच मिनट तक कवर करके मीडियम फ्लेम पर पकाने के बाद हम देखेंगे कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में इसका पेस्ट बना लेंगे। और सब्ज़ी बनाने के लिए हमने पैन में दो टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। आप यहाँ पर एक टेबलस्पून तेल और एक टेबलस्पून बटर भी ले सकते हैं और इसमें एक tsp जीरा ऐड करके जीरे को तेल में चटकने देंगे।
जीरे के तेल में चटकने के बाद हम इसमें एक टीस्पून बेसन ऐड कर देंगे और इसे 10 से 12 सेकंड के लिए तेल में फ्राई कर लेंगे। तो कुछ सेकंड्स के लिए हमने बेसन को तेल में रोस्ट कर लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और सवा टीस्पून यानी कि एक टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा हमने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है। मसालों को तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को तेल में अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमने जो प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाकर रखा है उसे इसमें ऐड कर देंगे और मिला लेंगे इसे। तो हमने सारे सूखे मसालों को पहले तेल में ऐड कर दिया, इससे सब्ज़ी को बहुत ही बढ़िया कलर मिलेगा। लेकिन मसाले ऐड करते वक्त एक बात का ध्यान रखेंगे कि अगर तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म है तो फ्लेम ऑफ करने के बाद ऐड करेंगे और अच्छे से मिलाने के बाद हम उसमें पेस्ट ऐड करेंगे। तो पेस्ट को हमने मसालों के साथ मिक्स कर लिया और मिक्सी जार को खंगाल कर हमने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है। और अभी तक हमने सब्ज़ी में नमक ऐड नहीं किया, तो इस स्टेज पर हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करके मिला लेंगे। और अब हम इसे कवर करके पकाएंगे। तो लो फ्लेम पर इसे पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच-बीच में हम इसे दो से तीन बार चेक कर लेंगे ताकि नीचे दाग ना लग जाए। तो हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लिया है। आप देख सकते हैं कि सारे मसालों की अच्छे से भुनाई हो गई है और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। तो आपने देखा कि हमने मसालों को तेल में ऐड कर दिया था, तो इससे ग्रेवी का कलर कितना बढ़िया आया है। और इस स्टेज पर हम इसमें मटर ऐड करेंगे। तो हमने एक कप फ्रेश मटर लिए और मटर को पानी में अच्छे से बॉईल कर लिया। तो इस तरह से मटर को बॉईल करके ऐड करेंगे तो सब्ज़ी को पकाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। इसे मिला लेंगे और इसी के साथ हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो आपको ग्रेवी कितनी गाढ़ी रखनी है या फिर पतली रखनी है उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर दें। तो हमने सिर्फ एक कप पानी ऐड किया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आने लगेगा तब हम इसमें फ्राई की हुई पनीर ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर कुछ देर तक और पकाएंगे।
तो हमने इसे लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और पका लिया है। इसी के साथ हमारी Restorant style matar paneer ki sabji बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितनी बढ़िया सब्जी बनी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। आप यहाँ पर हरे धनिए के साथ थोड़ी सी भुनी हुई कसूरी मेथी को क्रश करके भी ऐड कर सकते हैं। मिला लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो देखा आपने, क्रीम, दही और काजू का इस्तेमाल किए बगैर भी हमने कितनी बढ़िया matar paneer ki sabji बनाई। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं और रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।